Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से FCI assistant grade two manager, FCI assistant grade three technical exam के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। आज हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन टू एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप FCI assistant grade three exam की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स बाय कर सकते हो। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग फेज वन फेज टू का कंप्लीट नोट्स, जो कि आपका प्रिंटेबल रहेगा। आपको प्रिंटेबल ई बुक्स दी जाएंगी कंप्लीट सिलेबस की, क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी, फुल लेंथ आपको मॉक टेस्ट दिए जाएंगे फेज वन फेज टू के लिए, यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए, क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा सिलेबस के अकॉर्डिंग। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा ओनली फोर्टीन नाइन नाइन रुपीज़। इस अफोर्डेबल प्राइस पे इस कंप्लीट कोर्स को आप बाई कर सकते हो। अगर आपको ये कोर्स बाई करना है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ पर आपको agriculture GK ऐप की लिंक मिल जाएगी और हमारे वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस कोर्स को बाई कर सकते हो। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, मेरे नंबर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और जो प्रीवियस एग्जाम हुए हैं FCI के, उसमें agriculture GK प्लेटफॉर्म से मैक्सिमम सिलेक्शन हुए हैं ऑल ओवर इंडिया। तो क्वालिटी कंटेंट के लिए और FCI Exam की बेस्ट कोचिंग के लिए आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसके कोर्सेज बाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारी प्रीवियस क्लासेस देखनी है या जो ये फोटोज़ लगी हुई है, अगर आपको इनकी सक्सेस स्टोरी की वीडियोस देखनी है तो उसके लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ पर आपको हमारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी FCI Exam की। उस प्लेलिस्ट से आप जो है हमारी जो प्रीवियस क्लासेस हुई हैं उनको देख सकते हैं और जो ये वीडियोस हैं सक्सेस स्टोरी की, इनको आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अब टॉपिक को अपने। बात कर लेते हैं इकोनॉमिक्स के बारे में। तो जो आपका इकोनॉमिक्स है ये एक ग्रीक वर्ड है, ये ग्रीक भाषा से लिया गया है और ग्रीक भाषा का जो आपका एक वर्ड है ओइकोनॉमिकोस, इससे मिलकर ये बना हुआ है। ये ग्रीक भाषा के दो शब्द से मिलकर बना हुआ है। पहला आपका है ओइकस, जिसका मतलब होता है होम, दूसरा आपका है नोमोस, इसका मतलब होता है मैनेजमेंट। तो आपका जो इकोनॉमिक्स है ये ग्रीक वर्ड है, ये आपको याद रखना है। और ये जो है ओइकोस प्लस नोमोस से मिलकर बना है, इसको भी आपको याद रखना है। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और जो आपकी इकोनॉमिक्स है इसकी बेसिकली दो मेजर ब्रांचेस होती हैं। पहले आपकी आती है माइक्रो इकोनॉमिक्स और दूसरी आपकी आती है मैक्रो इकोनॉमिक्स। ये जो है दो मेन ब्रांचेस हैं इकोनॉमिक्स की। जो आपका प्रोडक्शन इकोनॉमिक्स होता है ये माइक्रो अप्रोच है, और जो आपका फार्म मैनेजमेंट है ये माइक्रो अप्रोच है, ये भी आपको याद रखना है। और father of economics Adam Smith को कहते हैं।
अगर बात की जाए माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में, तो जो आपका माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है ये जो है होल इकोनॉमी से इसका संबंध होता है और इसका जो स्कोप होता है वो आपका जो है नेशनल और वर्ल्ड इकोनॉमी के लिए होता है। जैसे कि आपका जीडीपी हो गया, मनी सप्लाई हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट रेट हो गया, इंटरेस्ट रेट हो गया आपका, इंटरनेशनल करेंसी एक्सचेंज रेट आपका हो गया, इनकम टैक्स हो गया, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स हो गया। तो इन सभी के लिए जो है आपकी माइक्रो इकोनॉमिक्स रिस्पॉन्सिबल होती है। दूसरी आपकी आती है माइक्रो इकोनॉमिक्स। इसका स्कोप जो है सिंगल जो है इंडिविजुअल के लिए या एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री के लिए होता है। जो आपकी माइक्रो इकोनॉमिक्स होती है ये आपका जो है market supply and demand, commodity prices, cost of production, इनके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स के बारे में। जो आपकी एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स है इसके अंतर्गत हम जो है साइंटिफिक स्टडी करते हैं मेथड्स की, प्रैक्टिसेस की, कंडीशन की और पॉलिसीज़ की, जो कि आपकी इफेक्ट करती है एग्रीकल्चर को, उनकी स्टडी करते हैं हम एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स के अंतर्गत। According to Snodgrass and Wellens, अगर इनके अकॉर्डिंग इसकी जो परिभाषा वो देखी जाए तो जो आपकी एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है ये जो है अप्लाइड फेज है सोशल साइंस की इकोनॉमिक्स ब्रांच की, जिसके अंतर्गत जो आपका जो प्रॉब्लम्स होती हैं एग्रीकल्चर की उन पे जो है फोकस किया जाता है, उनके बारे में स्टडी की जाती है और जो इकोनॉमिक प्रिंसिपल होते हैं उनको कैसे कृषि में यूज किया जाए इसके बारे में स्टडी की जाती है। अगर बात की जाए फादर ऑफ एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स के बारे में तो इसका उत्तर आपका होगा हेनरी चार्ल्स टेलर। ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगर बात की जाए अपने इंडिया में तो भारत में जो है जो एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है इसके फादर कौन है? मोहनलाल लालूभाई दंतेवाला। ये जो है फादर हैं एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स इन इंडिया। चलिए बात कर लेते हैं अब कुछ इंपॉर्टेंट डिफिनीशन के बारे में और उसको किसने दिया था इसके बारे में। तो इसमें पहली आपकी आती है डेफिनेशन ऑफ वेल्थ। जो आपका इकोनॉमिक्स है इसकी जो वेल्थ डेफिनेशन है इसको दिया था एडम स्मिथ ने, इसीलिए इनको कहते हैं फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। जो पहली डेफिनेशन थी वो दिया था एडम स्मिथ ने, वो जो वो जो है आपकी वेल्थ की थी, थी डेफिनेशन, तो इसलिए इनको कहते हैं फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। दूसरा आपका है वेलफेयर डेफिनेशन, इसको दिया था अल्फ्रेड मार्शल ने। नेक्स्ट आपकी है स्कार्सिटी डेफिनेशन, इसको दिया था रॉबिन्सन ने। नेक्स्ट आपकी आती है ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन, इसको दिया था सैमुअल्सन ने। लास्ट आपकी है नीड ओरिएंटेड डेफिनेशन, इसको दिया था आपका जो है जैकब वाइनर ने। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अब जो है टाइप ऑफ इकोनॉमी के बारे में। इसमें पहला आपका आता है कैपिटलिज्म, यानी कि आपका पूंजीवाद। इसमें क्या होता है दोस्तों, बेसिकली जो आपका पूंजी होती है उसकी जो ओनरशिप होती है वो आपकी जो है प्राइवेट कंपनी जो होती है, जो प्राइवेट होती हैं कंपनीज, उनके जो है उनका इसमें होता है स्वामित्व। जो भी आपका कैपिटल होती है वो प्रॉफिट के पर्पज से यूज की जाती है, प्रॉफिट मोटिव से जो है उसको यूज करते हैं कैपिटल को। और जो इम्पोर्टेंट फीचर है कैपिटलिज्म का वो आपका है existence of private economy, private property. पूंजीवाद, पूंजीवाद आर्थिक संगठन की एक प्रणाली है जो निजी स्वामित्व और लाभ के उद्देश्य से पूंजी के उपयोग की विशेषता है। पूंजीवाद में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता निजी संपत्ति का अस्तित्व है। अगर बात की जाए पूंजीवादी जो आपके कैपिटलिज्म जो इकोनॉमिक्स वाले कंट्रीज हैं उनके बारे में, तो इसमें पहला आपका आता है हांगकांग। जितने भी आपके डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जितने भी आपके विकसित देश हैं, वो सभी आपके जो है कैपिटलिज्म इकोनॉमी को फॉलो करते हैं। पहला आपका आता है हांगकांग, दूसरा आपका है UAE, Singapore, New Zealand, Australia, Canada, Switzerland, UK, USA. ये सभी जो है आपकी जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है उसको फॉलो करते हैं। अगर बात की जाए करेक्टर के बारे में, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के, तो उनमें पहला आपका आता है जो प्राइवेट कंपनीज होती हैं, ये जो है प्रोडक्शन के जो रिसोर्स होते हैं उनकी ओनरशिप इनके पास होती है। गवर्नमेंट जो आपकी होती है जो है इकोनॉमिक डिसीजन में इन्वॉल्व नहीं होती है, ये भी इसका इंपॉर्टेंट फीचर है। इसके अलावा इसमें क्या होता है, आपस में जो है होती है कंपटीशन, और कंपटीशन से जो है जो पब्लिक होती है उसको इनडायरेक्टली बेनिफिट होता है इस इकोनॉमी में। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप FCI manager, FCI assistant grade 3 दोनों एग्जाम के लिए अप्लाई किए हो तो आप कम्बो पैक को बाई कर सकते हो। कम्बो पैक में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं फेज 1 फेज 2 का कंप्लीट नोट्स दोनों एग्जाम्स के लिए, क्वेश्चन बैंक आपको मिलेगी, आपको मॉक टेस्ट दिए जाएंगे दोनों एग्जाम्स के लिए, FCI AG-2 और AG-3 दोनों के लिए। आपको यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट दिए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए, और आपको ओल्ड पेपर्स दिए जाएंगे दोनों एग्जाम्स के, और आपको इंटरव्यू गाइडेंस प्रोवाइड किया जाएगा FCI manager exam के लिए। अगर आपको एक कोर्स बाय करना है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ पर आपको agriculture GK ऐप की लिंक मिल जाएगी और हमारे वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल कर सकते हो, नंबर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दूसरा आपका आता है सोशलिज्म, यानी कि आपका समाजवाद। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो आपकी उत्पादन के जो आपके रिसोर्स होते हैं उनकी जो ओनरशिप होती है वो जो है गवर्नमेंट के पास होती है। और इसका जो है मेन उद्देश्य क्या होता है इस इकोनॉमी का, सोशल बेनिफिट, ना कि जो है प्राइवेट प्रॉफिट। इसका मेन उद्देश्य होता है कि जो आपका सोसाइटी है उसका बेनिफिट कैसे हो, जो प्राइवेट आपका प्रॉफिट है उसको ध्यान में नहीं रखा जाता है। मेनली इसमें फोकस किया जाता है कि जो आपकी सोसाइटी है उसको जो है लाभ मिले। तो ये मेन जो है उद्देश्य है समाजवाद का। समाजवाद क्या होता है मैं आपको बताता हूँ हिंदी में। समाजवाद एक ऐसी प्रणाली है जिसमें उत्पादन के सा, साधन, पूंजीगत उपकरण, भवन, भूमि राज्य के स्वामित्व में होते हैं। समाजवाद का मुख्य उद्देश्य अर्थव्यवस्था को निजी लाभ के बजाय सामाजिक लाभ के लिए चलाना है। अगर बात की जाए कौन-कौन से कंट्रीज़ में समाजवाद वाली इकोनॉमी है, तो इसमें आपका आता है Tanzania, Angola, Paraguay, Bangladesh, Sri Lanka, Guyana, Mozambique. ये कुछ कंट्रीज़ है जहाँ पर जो है आपकी सोशलिज्म या समाजवाद इकोनॉमी चलती है। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं नेक्स्ट के बारे में, जो इसके फीचर्स हैं। जो आपकी समाजवादी अर्थव्यवस्था है इसको जो है कमांड इकोनॉमिक सिस्टम भी कहते हैं। कमांड इकोनॉमिक सिस्टम, ये भी आपको याद रखना है। अगर बात की जाए इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, तो इसमें क्या होता है आपका जो है, जो आपकी गवर्नमेंट होती है वही जो रिसोर्स होते हैं प्रोडक्शन के उन पे करती है कंट्रोल। दूसरा इसमें क्या होता है, जो गवर्नमेंट होती है वही ये करती है डिसाइड कि क्या क्या जो है प्रोड्यूस करना है और कितनी मात्रा में प्रोड्यूस करना है। ये जो है जो इसका डिसीजन होता है वो आपकी गवर्नमेंट लेती है। नेक्स्ट आपका है इसमें क्या होता है, ये जो है इसका रिस्पॉन्स स्लो होता है इकोनॉमिक चेंज के लिए। नेक्स्ट आपका इसमें क्या है इंपॉर्टेंट, इंटरप्रेन्योरशिप इसमें जो है नहीं पाई जाती है इस अर्थव्यवस्था में, क्योंकि जो आपकी प्रोडक्शन के रिसोर्स होते हैं वो सभी जो है गवर्नमेंट के पास होते हैं, इसलिए जो प्राइवेट कंपनीज होती हैं, जो प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो इस वो जो है एग्जिस्टेंस में नहीं होती हैं। और इस वजह से क्या होता है आपका जो प्राइवेट इंटरप्रेन्योरशिप होती है, जो इंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो इस इकोनॉमी में नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका आता है कम्युनिज्म या साम्यवाद। जो आपकी कम्युनिज्म है इसको ये एक फॉर्म है सोशलिज्म का। ये जो है आपका समाजवाद का एक फा, फा, जो है फॉर्म है, एक रूप है साम्यवाद। और इसको जो है जो आपका सोवियत यूनियन था वो इसको जो है फॉलो करता था पहले। ये एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें क्या होता है, जो प्रॉपर्टी होती है उसको जो है पूरी कम्युनिटी इसकी मालिक होती है, पूरी कम्युनिटी इसको जो है इस जो प्रोडक्शन के रिसोर्स होते हैं उनकी मालिक होती है। और इसमें जो मेंबर्स होते हैं कम्युनिटी के वो जो है वर्क को और इनकम को आपस में बराबर मात्रा में शेयर करते हैं। और इसमें क्या होता है, जो आपका वर्क होता है वो जो है सभी मेंबर्स कम्युनिटी के अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं और अपनी नीड के अकॉर्डिंग जो है प्राप्त करते हैं। तो ये इसके मेन फीचर होते हैं। चलिए बात कर लेते हैं इसको हिंदी में। जो आपका साम्यवाद होता है ये समाजवाद का एक रूप है। तत्कालीन सोवियत संघ ने इसका पालन किया था। साम्यवाद का अर्थ एक आदर्शवादी प्रणाली है जिसमें उत्पादन के सभी संसाधनों एवं अन्य प्रकार की संपत्तियों का स्वामित्व समग्र रूप से समुदाय के पास होता है, जिसमें समुदाय के सभी सदस्य अपने काम और आय में हिस्सा लेते हैं। लोगों से अपेक्षा की जाती है कि वे अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करें और अपनी आवश्यकता के अनुसार प्राप्त करें। तो ये इसकी हिंदी हो गई। हिंदी में आपको ज़्यादा समझ में आएगा, इसलिए मैंने इसकी हिंदी भी लिख दी है यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। जो आपकी साम्यवादी अर्थव्यवस्था होती है इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं इसके बारे में। तो इसमें क्या होता है आपका, जो प्रोडक्शन के रिसोर्स होते हैं उन पे जो है कंट्रोल होता है गवर्नमेंट का, और इसमें जो है क्लासलेस सोसाइटी पाई जाती है। इसका उद्देश्य क्या है, ऐसी सोसाइटी का निर्माण करना जिसमें जो है क्लास का डिवीज़न ना हो, यानी कि आपका जो अमीर और गरीब है उनके बीच में भेदभाव ना हो, जो आपके रिच पीपल हैं और जो पुअर पीपल हैं इनमें भेदभाव ना हो, ऐसी जो सोसाइटी है उसका विकास करना। और इसमें क्या होता है, जो रिसोर्स होते हैं और जो गुड्स होती हैं उनको जो है कम्युनिटी आपस में प्रोड्यूस करती है, उनको डिस्ट्रीब्यूट करती है। और इसमें क्या होता है आपका, जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं इनकी एंट्री रहती है। नेक्स्ट आपका आता है मिक्स्ड इकोनॉमी। अगर बात की जाए इसके बारे में तो इसमें जो है आपका ना ये पूरी तरीके से कैपिटलिज्म है, ना ये जो है पूरी तरीके से सोशलिज्म है। मिक्स में क्या होता है दोस्तों, इसमें जो है आपकी ये जो है दोनों का जो है मिक्सचर है, जो आपकी पूंजीवादी और समाजवादी इनका जो मिक्सचर होता है उसको कहते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी। इसमें क्या होता है आपका जो है जितने भी आपके जो है बड़े उद्योग होते हैं, बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं और जो आपकी बेसिक इंडस्ट्रीज होती हैं, जैसे कि आपका जो है डिफेंस इक्विपमेंट्स हो गया, एटॉमिक पावर हो गया, हैवी इंजीनियरिंग गुड्स हो गया, इन सभी का जो हक होता है, इनका जो मालिक होता है वो आपकी जो है पब्लिक सेक्टर के पास रहता है, यानी कि जो गवर्नमेंट होती है उसके पास रहता है। और जो आपके लघु उद्योग होते हैं और जो आपके कम इंपॉर्टेंस वाले उद्योग होते हैं उनका जो है मालिकाना हक आपका जो प्राइवेट कंपनीज होती है उनके पास रहता है। जैसे आपका कंज्यूमर गुड्स हो गया, स्मॉल एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज हो गया, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज हो गया, इन सभी का जो मालिक होता है वो आपका प्राइवेट सेक्टर रहता है इसमें। चलिए इसको अब एक बार समझ लेते हैं हिंदी में। तो जो आपकी मिश्रित अर्थव्यवस्था होती है यह ना तो शुद्ध रूप है पूंजीवादी का और ना ही शुद्ध रूप है समाजवादी का, बल्कि दोनों का मिश्रण है। इस प्रणाली में हम पूंजीवादी और समाजवाद दोनों की विशेषताएं पाते हैं। निजी उद्यम और सार्वजनिक उद्यम दोनों मिश्रित अर्थव्यवस्था में काम करते हैं। सरकार कई तरह से निजी उद्यमों को विनियमित करने के लिए हस्तक्षेप करती है। आमतौर पर बुनियादी और भारी उद्योग जैसे रक्षा उपकरण, परमाणु ऊर्जा, भारी इंजीनियरिंग सामान आदि का उत्पादन करने वाले उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र में लगाए जाते हैं। दूसरी ओर उपभोक्ता वस्त्र उद्योग, लघु उद्योग, कुटीर उद्योग, कृषि उद्योग निजी क्षेत्र को सौंपे जाते हैं। अगर बात की जाए इसके एग्जाम्पल के बारे में तो जो आपकी मिक्स्ड इकोनॉमी है इसका एग्जाम्पल आपका इंडिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। ये आपसे पूछ सकता है कि जो आपका मिक्स्ड इकोनॉमी है इसका एग्जाम्पल क्या है, तो जो अपना देश भारत है इसमें पाई जाती है मिक्स्ड इकोनॉमी। चलिए बात कर लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। इसके कैरेक्टर्स क्या है मिक्स्ड इकोनॉमी के, इनके बारे में जान लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो आपके प्रोडक्शन के जो रिसोर्स होते हैं उन पे जो है पब्लिक सेक्टर का और प्राइवेट सेक्टर का दोनों का जो है कंट्रोल होता है। यानी कि आपका जो प्राइवेट होती है और जो गवर्नमेंट होती है दोनों जो है इस पर कंट्रोल रखती है अपना। जो गवर्नमेंट होती है ये जो है सप्लाई और डिमांड को मैनेज करने के लिए समय समय पर जो है रेगुलेशंस लाती है, पॉलिसीज लाती है। इसके अलावा जो है जो पूंजी होती है उसको जो है नीड के अकॉर्डिंग जो है गवर्नमेंट उस पर कंट्रोल रखती है। नेक्स्ट आपका है इसका जो मोटिव होता है वो होता है प्रॉफिट, लेकिन जो गवर्नमेंट होती है जो पूंजी होती है उसका उपयोग सोशल मोबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए भी करती है। तो ये इसके कुछ फीचर हैं मिक्स्ड इकोनॉमी के। दोस्तों अगर आपने केवल F C I A G two manager exam के लिए अप्लाई किया है तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से F C I A G two manager का कोर्स बाई कर सकते हो। इस कोर्स में हम आपको प्रोवाइड करेंगे सिलेबस के according complete notes, YouTube classes, class notes, previous year paper, test series, question bank और फ्री इंटरव्यू गाइडेंस। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपको फिफ्टीन नाइन नाइन रुपीज़। इस पैकेज में आपको आपके सिलेक्शन के लिए जो भी आवश्यक है वो सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप क्वालिटी कंटेंट के लिए और अफोर्डेबल प्राइस की कोचिंग के लिए इस कोर्स को एनरोल कर सकते हो। कोर्स को बाय करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी के लिए हमारी ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको FCI exam की प्रिपरेशन की क्लासेस मिलती रहेंगी और आपकी कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी टेक्निकल पेपर के लिए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर आपको डेली अपडेट्स दी जाती हैं, डेली जो आपका नोट्स वगैरह है वहाँ पर शेयर किया जाता है। तो आप हमारे जो टेलीग्राम है उसको ज्वाइन कर लीजिए और जो हमारा इंस्टाग्राम पेज है उसको भी आप फॉलो कर सकते हो। और आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करिए, क्योंकि हमारे ऐप पे आपको अफोर्डेबल प्राइस पे कोर्सेज मिल जाएंगे इंडिया में होने वाले सभी एग्रीकल्चर कम्पिटिटिव एग्जाम्स के। Thank you so much.